पचास या सो माईने नहीं रखता दवाब बनाना ज्यादा जरूरी था मैच जताओ पारी खेलने के बाद बोले रोहिस सर्मा रोहिस सर्मा ने 41 गेंदों में 7 चोके और 8 कोकी मस्से 92 रन की 33 पारी खेली जिससे भारत ने 5 विगेट पर 205 रन का मौजदा टूनामेंट का अपना सर्व सोच इसकोर बनाया भारतिय कप्तान रोहिस सर्मा ना ICC T20 विषकप के सूपर 8 चरंड के गुरूप एक मैच के सोंबार को ऑस्ट्रिया को हरा कर सेमी फानल में जगे बनाने के बाद कहा कि वे अपने तूफानी अर्षा तक के दोरान बस उसी अंदाज में बल्लेवाजी करना चाहते थे जैसे अब तक करते आए हैं रोहिस सर्मा ने मैच के बाद कहा जब आप खुले दिमाग से खेलते हैं और सिर्फ एक सोट के बारे में नहीं सोचते हैं तो आप मैदान के सभी हिस्सों में रन मना सकते हैं यह एक अच्छा विक्र था और आप सोट खेलने के लिए खुद को तयार क चाहते हैं मैं पिछले कुछ वर्सों से ऐसा करने की कोशिस कर रहा हूं और मुझे खुशी है कि आज यह संभव हो पाया रोहिस सर्मा ने कहा अरस्ततक और सतक मायने नहीं रखते मैं बस उसी अंदाजम बल्लेवाजी करना चाहता था जैसे करता आया हूं आप बड़ा स्क कित गैंदवाजी की इसलिए मुझे लगा कि आप साइड में भी सौट खेल ले होंगे आपको हवा का भी ध्यान रखना होगा और समझना होगा कि गैंदवाज भी समझदार हैं और मैदान के सभी तरफ सौट खेल ले होंगे बारत के 206 रनों के लक्षय का पीछा करते हो औ अर्षा तक और उनके कप्तान मिशिल मार्स ने 37 के साथ दूसरे विगेट के लिए 81 और ग्लेन मैक्सवेल ने 20 के साथ तीसरे विगेट के लिए 41 की साइज़दारी की इसी के साथ ऑस्टिल्या की पूरी टीम बीस ओवर मात्र 181 रन बना सकी भारत की तरफ से अक्षदीब ने 37 बना कर तीन विगेट जबकि कुल्दी प्यादव ने 24 रन देकर दो विगेट चटका है अक्षर पटेल ने 21 रन देकर एक विगेट और जस्पीद बुम्राव ने 29 रन देकर एक विट में एक विगेट का योगदान दिया रोईसरमा ने कहा है जिस संतूष करने वाली है हम सामने वाली टीम द्वारा लाए जाने वाली खत्रे को जानते हैं एक टीम के रूप में हमने अच्छा परदसन किया जो चीजे हमें करने की जरुरती वक करते रहे एक टीम के रूप में हम अच्छा आतम विश्वास मिलता है 200 अच्छा स्कोर है लेकिन जब आप यहां खेल रहे हैं और हवाई एक बड़ा कारक है तो कुछ भी हो सकता है हलाकि मुझे लगता है कि हम वास्तम परिस्तियों का अच्छी तरह से उप्योग किया अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वेल आइकन को प्रेस कर लें और लाइक के बटन पर किलिक करना ना भूलें क्योंकि हम इस चैनल पर किर्किट से जुड़ी अपडेट लगाता लाते रहते हैं